Hello everyone, good morning India, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस चैनल पे। तो आज का अपना टॉपिक है कि नथिंग इज permanent, कोई भी चीज़ permanent नहीं है, ठीक है, सब कुछ टेम्परेरी इस दुनिया में, कुछ भी चीज़ permanent नहीं है। आपकी सिचुएशन permanent नहीं हो सकती, आपकी हेल्थ permanent नहीं हो सकती, आपका अच्छा टाइम permanent नहीं हो सकता, आपका बुरा टाइम permanent नहीं हो सकता। आप दिन में हो ये दिन permanent नहीं हो सकता, आप रात में हो ये रात permanent नहीं हो सकती। दुनिया में कुछ भी चीज़ permanent नहीं है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम बहुत बार लोगों को देखते हैं, आज से 10 साल पहले कुछ लोगों की ज़िंदगी बड़ी नॉर्मल थी, 10 साल के बाद उनकी ज़िंदगी में बहुत सारे चेंजेस आए। बहुत सारे अपने अराउंड में आप देखोगे, आप किसी विलेज में रहते होगे, किसी कस्बे में रहते होंगे, तो आप देखोगे 10-15 साल पहले कुछ लोगों की लाइफ बहुत ही अच्छी थी जो अब बहुत अच्छी नहीं है। कुछ लोगों की लाइफ बड़ी नॉर्मल थी, बड़ा स्ट्रगल करते थे, आज ज़िंदगी बड़े अच्छे तरीके से जीते। तो एक लंबा दौर चाहिए होता है एक नॉर्मल लोगों को ग्रो करने में या गिरने में भी। गिरने में तो लंबा टाइम नहीं चाहिए होता है, गिरने के लिए बहुत लंबे ड्यूरेशन की नीड नहीं होती। तो हमें अपने माइंड में ये चीज़ क्लियर रखें। बचपन से हमको पढ़ाया भी जा रहा है कि यार दिन के बाद रात आता है, रात के बाद दिन आता है, एक अच्छे समय के बाद बुरा समय भी आता है, बुरा के बाद अच्छा भी आता है, बोला जाता है ना आपके पास। तो मैं बोल रहा हूँ कि ये नेचुरल है लेकिन ये सब चीज़ें। कई बार लोगों को लगता होगा नहीं सर हमारा तो बुरा टाइम ही आता है सर, बुरा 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 बहुत बुरा और बुरा, सर वही चल रहा है सर, जितना बुरा टाइम हो सकता है वही फंक्शन चल रहा है सर, ज़्यादा बुरा कम बुरा बहुत बुरा, बस इसी के बीच में वेरी करते रहता है। कई लोगों को लग सकता है, लेकिन एक अब आप अगर छः महीने की बात करोगे तो छः महीने में तो बुरा उससे भी बुरा ऐसा होते रहेगा। मैं दस साल मिनिमम बात करता हूँ, मिनिमम टेन ईयर्स की बात मैं लेके चलता हूँ। तो अगर आप एफर्ट कर रहे हो डेडिकेशन के साथ, अपना इनपुट पूरा दे रहे हो, प्लान कर रहे हो, एग्जीक्यूट नहीं हो रहा, इट्स ओके. फिर आप एफर्ट मार रहे हो, फिर चल रहे हो, फिर गिर जा रहे हो, फिर एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, आपको लग रहा है पता नहीं क्या होगा, बार बार आपसे गलतियां हो रही है एग्जीक्यूशन में, प्लानिंग में, आपको लग रहा है सर नहीं हो पाएगा। यकीन मानिए अगर आप ड्रॉप कर दोगे प्लान को तो बुरा उससे भी बुरा और बुरा ये सब होते रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। फिर दस क्या बीस साल में भी टाइम चेंज नहीं होगा। टाइम किसका चेंज होता है? एक रात में तो किसी का भी नहीं चेंज होता, लेकिन टाइम किसका चेंज होता है? जो कंटिन्यूसली एफर्ट मारते फुल डेडिकेशन के साथ में। लेकिन आपका सेल्फ बिलीफ सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है कि सर नथिंग इज permanent. आज आप एक एस्पिरेंट हो, कल आप एक पेरेंट बनने वाले होंगे, आपके बच्चे होंगे, वाइफ होगी, फैमिली होगी। अभी आप जिस तरीके से मम्मी पापा को अपने देखते होंगे उसी तरीके से कुछ समय बाद कुछ लोग आपको मम्मी पापा के समान देखेंगे। तो ज़िंदगी ऐसी चलती जाएगी और ऐसे ही चलते जाती है, कुछ भी permanent नहीं है। हमारे हेयर जो है ये भी हमेशा नहीं रहेंगे, ये भी गायब हो जाएंगे। हमारे आइज़ का जो नंबर है वो बढ़ते जाता है, एज बढ़ती जाती है, इस दुनिया से जाना भी है हमको। तो, तो ओवरऑल क्या है, ऐसा किसी के पास स्पेशल फीलिंग नहीं है, सब कुछ दुनिया से जाना है तो किसी के पास बहुत कोई भी ऐसा कुछ permanent वाला फील फैक्टर किसी के पास रह नहीं सकता, चाहे इस देश का प्रधानमंत्री क्यों ना हो, तो फिर तो आप तो एक नॉर्मल व्यक्ति हो। कितने सारे ऐसे सीएम हैं जो आज से तीस साल पहले सीएम एकदम पावरफुल सीएम थे, उसके बाद पता भी नहीं चला कि कोई सीएम सुबह निपट गया और पता भी नहीं चला तीस साल पहले बात का जो सीएम था। तो ज़िंदगी ऐसी चलती रहती है, यकीन मानिए। तो आप ना इस सेल्फ बिलीव पे रहे कि ज़िंदगी में जब कुछ परमानेंट नहीं है तो आप ज़िंदगी को बहुत अच्छे से जीना सीखें। किस बात का गम? एफर्ट लगाने का कि रिजल्ट का? रिजल्ट का गम थोड़ा बहुत करना इज गुड, लेकिन अपने रिजल्ट, अपना अपना जो एफर्ट है, अपने आप को इंप्रूव करते जाओ, ऐसे पर्सनालिटी इंप्रूव करते जाओ, अपने आप को बेटर बनाते जाओ, आपकी बात करने का तरीका अच्छा हो, आपका सलीका अच्छा हो, आपका रिप्रेजेंटेशन अच्छा हो, इन पे काम करना चाहिए। क्योंकि एक समय के बाद जब आप आठ दस साल बाद जब देखोगे ना तो आपको लगेगा मैं बहुत इंप्रूवमेंट कर लिया हूं, अच्छा फील होगा आपको। जो भी आपका वीक पार्ट है उसमें फोकस करते जाओ, उसको केयर करते जाओ। किसी एग्जाम में आपका नहीं हो पाया क्योंकि कंपटीशन बहुत था, इट्स ओके. जिंदगी में बहुत सारी चीजें जो हम चाहते हैं वो हमको नहीं मिलती है, मैक्सिमम लोगों के साथ ऐसा होता है। बट इसका तो ये मतलब नहीं कि जिंदगी रुक जाएगी, क्या पता किस रास्ते में क्या चीज चेंज होने वाला है। हाँ, अगर आप अपने आप को धोखा दे रहे हो तब तो कोई बात ही नहीं, लेकिन अगर आप ऑनेस्टी के साथ अपनी जिंदगी को जी रहे हो और ऑनेस्टी के साथ अपना वर्क कर रहे हो, तब तो आप दस साल बाद देखिएगा कि चीज़ें कैसे जाएगी, किस वे में जाएगी, देखिएगा दस साल बाद। इसलिए मैं बोल रहा हूँ नथिंग is permanent. आपका जो समय है, जो आपकी सिचुएशन है, उसको आप बिल्कुल ये बिलीव ना करें कि वो सेम रहेगा, वो चेंज होगा, बट चेंज होने के लिए पैरामीटर होते हैं और वो पैरामीटर पे आपको वर्क करना है तो चेंज होगा। अगर आपको लगता है कि सर अपने आप चेंज होगा, तो भैया अपने आप चेंज नहीं होता ये, इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। चलो ओके, थैंक यू.